नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sahi Trade में। मैं हूं सचिन और आज हम बात करने वाले हैं MTM के बारे में। बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि ये MTM kya hota hai और किस तरीके से कैलकुलेट होता है। अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करते हो तो आपको MTM जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आपको पता नहीं है कि MTM kya hai तो आपको हैवी लॉसेस उठाने के चांसेस हो सकते हैं। अब बेसिकली MTM का मतलब होता है Mark to Market, मतलब जो भी आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो उसकी जो सेटलमेंट होती है वो कैश सेटलमेंट, डेली सेटलमेंट होती है। मान लीजिएगा आपने कोई स्टॉक बाय किया है सौ रुपये पे और उसका फ्यूचर बाय किया है सौ रुपये पे और आपको उसी दिन उसमें दस रुपये का प्रॉफिट हो गया, तो मान लीजिएगा उसका लॉट है एक हज़ार का, तो दस इंटू दस रुपये का प्रॉफिट हुआ है इंटू वन थाउजेंड उसका जो लॉट है, उस हिसाब से आपका जो प्रॉफिट होगा वो आपको उसी दिन आपके अकाउंट में, ट्रेडिंग अकाउंट में जमा हो जाएगा। या फिर अगर आपको लॉस हो जाएगा तो वो लॉस जो होगा आपके ट्रेडिंग अकाउंट से माइनस हो जाएगा। तो ये डेली सेटलमेंट होती है। फ्यूचर में अगर आप ट्रेड करोगे तो ये डेली सेटल होता है। मान लीजिएगा आपने ओवरनाइट उसको कैरी किया है, आप चार पाँच दिन तक उसको कैरी करते हो और हर दिन आपको थोड़ा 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 प्रॉफिट हो रहा है, तो वो जो प्रॉफिट होगा वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट में हर दिन ऐड होता जाएगा। या फिर अगर आपको लॉस होता है तो वो लॉस आपके अकाउंट से माइनस होता जाएगा। अब इसमें रिस्क क्या है कि जो एक्सपोजर मार्जिन मिलता है, जो ब्रोकर आपको एक्सपोजर मार्जिन देता है, ब्रोकर की लायबिलिटी के लिए होता है, उसमें से अगर कोई अमाउंट कट होती जाए या फिर आपके ट्रेडिंग अकाउंट में उतना अमाउंट नहीं है तो आपको पेनल्टी लग सकती है। या तो ब्रोकर आपको कॉल करके बोलेगा कि भाई आपके लॉसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो आप अकाउंट में पैसे डालिए, या फिर ट्रेड को क्लोज कर दीजिएगा, या फिर ब्रोकर खुद ही अगर ज़्यादा लॉसेस दिखाई दे रहे हैं तो उस ट्रेड को बंद कर देते हैं। तो इसी बात को हम थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे, Example के साथ जानेंगे कि किस तरीके से आपको ये कैलकुलेट करके आपके अकाउंट में जमा होता है। तो सबसे पहले जो फ्यूचर में ट्रेड करते हैं उनको मालूम होगा कि इनिशियल मार्जिन हमें वहां पे पे करना होता है। अब ये इनिशियल मार्जिन कैसे बनता है, स्पैन मार्जिन और एक्सपोजर मार्जिन को अगर आप मिला दो तो आपको इनिशियल मार्जिन वहां पे पे करना होता है। किसी भी फ्यूचर में आप ट्रेड कर लो, आप निफ्टी में ट्रेड करो, बैंक निफ्टी में ट्रेड करो या फिर किसी भी स्टॉक में ट्रेड करो जो फ्यूचर ऑप्शन में है, तो आपको इनिशियल मार्जिन वहां पे पे करना होता है। अगर आप इनिशियल मार्जिन पे नहीं कर सकते या फिर आपके अकाउंट में उतनी अमाउंट नहीं है तो आप फ्यूचर का ट्रेड नहीं ले सकते। मान लीजिएगा कि आपके अकाउंट में पचास हजार रुपये है, लेकिन वो जो आप पर्टिकुलर फ्यूचर बाय कर रहे हो उसके लिए आपको एक लाख रुपए की जरूरत है, तो आप ट्रेड वो नहीं ले सकते क्योंकि इनिशियल मार्जिन एक लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है जो आपके पास नहीं है। तो ये आपको पहले देखना होगा कि किस स्टॉक के ऊपर इनिशियल मार्जिन कितना है या फिर निफ्टी के ऊपर इनिशियल मार्जिन कितना है, उसके बाद ही आप वो ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं।
अब थोड़ा सा जानते हैं एग्जाम्पल से कि ये एक्सपोजर मार्जिन कितना होता है और किस तरीके से आपको इसे स्पैन मार्जिन में मिला के ऐड इनिशियल मार्जिन देना होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे Zerodha की मार्जिन कैलकुलेटर पे जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं एनएफओ हमने सेलेक्ट किया है, एक्सचेंज फ्यूचर प्रोडक्ट हमने सेलेक्ट किया है और एक्सपायरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी होती है विथ जो सिंबल है या फिर विथ स्टॉक है उसके सामने उसकी एक्सपायरी आ जाती है। तो इन्फोसिस का आज हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे और क्वांटिटी जो है उसका जो लॉट है वो 300 का आता है। मतलब अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो तो हर एक पर्टिकुलर स्टॉक का एक लॉट आपके पास तय होगा, मतलब उस लॉट से कम में आप क्वांटिटी नहीं बाय कर सकते। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी लेनी है तो उस लॉट के हिसाब से बाय करना होगा। मतलब आपको दो लॉट लेने हैं इन्फोसिस के तो आपको 600 क्वांटिटी में ही ट्रेड करना होगा, 300 से कम क्वांटिटी में आप यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकते। तो ये आपको ध्यान में रखना है हमेशा जब भी आप फ्यूचर में ट्रेडिंग करते हो तो। तो उसके लिए आपको इनिशियल मार्जिन कितना देना पड़ेगा, तो टोटल मार्जिन यहाँ पे जो आ रहा है वो इनिशियल मार्जिन है, मतलब 98,143 इतने रुपए अगर आपके ट्रेडिंग अकाउंट में है मिनिमम इतने रुपए, तो आप इसका एक लॉट बाय कर सकते हो या फिर सेल भी कर सकते हो। सेल और बाय के लिए फ्यूचर में सेम मार्जिन लगता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो आपके पास 98,143 रुपीज होने चाहिए, तभी आप निफ्टी इन्फोसिस का, निफ्टी का नहीं सॉरी, यहाँ पे इन्फोसिस का फ्यूचर बाय कर सकते हो। अब ये इनिशियल मार्जिन बनता कैसे है, उसके लिए आपको स्पैन मार्जिन और एक्सपोजर मार्जिन जो होता है उसका एडिशन करना होता है। अब स्पैन मार्जिन क्या होता है, initial margin required by the exchanges. Exchange आपको कहता है कि इतना इनिशियल मार्जिन हम हमारे यहाँ पे ब्लॉक करके रखेंगे, तो उसे स्पैन मार्जिन कहा जाता है। ये स्पैन मार्जिन जो होता है वो वोलेटिलिटी और प्राइस इंक्रीज डिक्रीज के ऊपर डिपेंड होता है। मान लीजिएगा अभी इन्फोसिस की प्राइस चल रही है अठारह सौ बीस रुपए और थोड़ी देर बाद आप देखोगे तो अठारह सौ तीस रुपए चल रही होगी, तो अठारह सौ तीस रुपए के हिसाब से ये स्पैन मार्जिन ऊपर या फिर नीचे होता रहेगा। दूसरा होता है एक्सपोजर मार्जिन। एक्सपोजर मार्जिन क्या होता है, ये एडिशनल आपको मार्जिन दिया जाता है। अब ये एडिशनल मार्जिन क्यों दिया जाता है, ये ब्रोकर की लायबिलिटी या फिर एक कुशन प्रोवाइड करता है ब्रोकर आपको, ताकि आपके जो MTM लॉसेस है उसको आप हैंडल कर सके। तो एक्सपोजर मार्जिन ब्रोकर आपको अलाउड करता है ताकि आप MTM लॉसेस उसको हैंडल कर सके। मान लीजिएगा उन्नीस हज़ार आपको ब्रोकर ने प्रोवाइड किया है इनिशियल एक्सपोजर मार्जिन। अब उसमें आपको अगर लॉसेस हो जाएंगे तो उसमें से आपकी अमाउंट कम होती जाएगी। तो अगर आपके ट्रेडिंग अकाउंट में सिर्फ 98,143 रुपीज है और आपको मान लीजिएगा उस दिन 3000 का लॉस हो गया, तो आपको ब्रोकर फोन करेगा और बोलेगा कि आपको 3000 का लॉस हो रहा है, आप अकाउंट में या तो पैसे डालिए या फिर आपका सौदा जो है वो काट लीजिएगा, आप इसमें से एग्जिट हो जाएगा। तो इससे बोलते हैं मार्जिन कॉल आना। लो, आपको ब्रोकर या तो फोन करेगा या फिर मैसेज करके बोलेगा कि आपके अकाउंट में पैसे कम पड़ रहे हैं, आपको लॉसेस ज़्यादा हो रहे हैं, या तो आप अकाउंट में पैसे डालिए या फिर आपका सौदा आप काट लीजिएगा। तो ये ब्रोकर को हक होता है कि आपको कॉल करिए या मैसेज करके आपको ये बताए। तो इस तरीके से आपको इनिशियल मार्जिन पे करना होता है, उसके बाद ही आप जो है फ्यूचर का ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, whether it is on buy side whether it is on sell side. तो इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं कि ये जो मैंने कहा शुरुआत में कि ये डेली सेटलमेंट होती है, डेली कैश सेटलमेंट होती है, तो उसको किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, इसको थोड़ा सा हम एक Example से देखते हैं। तो यहाँ पे हम Example लेंगे इन्फोसिस का ही, लेकिन मैं मार्च महीने का Example ले रहा हूँ, अभी अप्रैल यहाँ पे चल रहा है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे देखेंगे तो Mark to Market, जैसे कि हमने देखा Mark to Market MTM क्या होता है, जो कैलकुलेशन होती है वो डेली बेसिस पे होती है। अब इनिशियल मार्जिन क्या होता है ये भी हमने देख लिया। इनिशियल मार्जिन कैसे बनता है, span margin plus exposure margin आप अगर कैलकुलेट करोगे तो उससे हमारा इनिशियल मार्जिन जो हमें पे करना होता है वो यहाँ पे कैलकुलेट होता है। अब मान लीजिएगा यहाँ पे इन्फोसिस का जो मई मार्च का फ्यूचर है हमें बाय करना है, दो मार्च को हम यहाँ पे बाय कर रहे हैं। दो मार्च को इन्फोसिस का जो फ्यूचर है उसकी प्राइस थी सत्रह सौ दस रुपए। तो हमने क्या किया, सत्रह सौ दस रुपए के ऊपर इन्फोसिस का फ्यूचर बाय कर लिया। अब हमने क्या किया, आठ मार्च तक तो वो फ्यूचर होल्ड किया, मतलब हमने ये जो ट्रेड है वो इंट्राडे नहीं लिया, ये कैरी फॉरवर्ड किया, कैरी फॉरवर्ड किया और आठ मार्च को इन्फोसिस के फ्यूचर की जो प्राइस थी वो सत्रह सौ अस्सी रुपए थी, तो हमने सत्रह सौ अस्सी पे इसको क्या कर दिया, सेल कर दिया। अब यहाँ पे सीधा सीधा सौदा अगर आप देखोगे तो सत्तर पॉइंट का आपको यहाँ पे प्रॉफिट हो गया। सत्तर पॉइंट का प्रॉफिट है। इन्फोसिस का अगर लॉट साइज देखोगे तो वो तीन सौ का लॉट साइज है, तो हमें टोटल प्रॉफिट यहाँ पे कितना हुआ, इक्कीस हजार रुपए का टोटल प्रॉफिट हो गया। ये हमारा नॉर्मल सीधा सीधा सौदा हो गया कि हमने दो तारीख को सत्रह सौ दस रुपए में इन्फोसिस का फ्यूचर बाय किया और आठ तारीख को इन्फोसिस का फ्यूचर जो बेचा वो सत्रह सौ अस्सी रुपए में बेचा। अब यहाँ पे क्या हो गया, सत्तर पॉइंट का हमें टोटल प्रॉफिट मिल गया, इक्कीस हजार रुपए का टोटल हमें प्रॉफिट मिल गया। लेकिन अगर आप दो मार्च से आठ मार्च के बीच का टाइम देखोगे तो आपको डेली बेसिस पे कितना प्रॉफिट हुआ है या फिर लॉस हुआ है, इसके लिए MTM का कैलकुलेशन होता है। इसके लिए हमें क्या करना होगा कि थोड़ा सा आगे जाके डे वाइज हमें देखना होगा कि कहां पे हमें कितना प्रॉफिट हुआ है और किस तरीके से MTM इसका कैलकुलेट हुआ है। तो थोड़ा सा हम देखेंगे यहाँ पे आगे जाके, आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल हमने डे वाइज कितना प्रॉफिट या फिर लॉस हुआ है इसका कैलकुलेशन किया है। दो मार्च जो है वो हमने क्या किया, सत्रह सौ दस रुपए में इन्फोसिस का फ्यूचर बाय किया। अब ये रेफरेंस प्राइस फॉर MTM क्या है कि हर दिन जो क्लोजिंग होगी, मान लीजिएगा दो मार्च को सत्रह सौ दस रुपए में हमने बाइंग की और उसी दिन उसकी क्लोजिंग सत्रह सौ रुपए पे हो गई। अब आप यहाँ पे देखोगे चार्ट में जाके तो एग्जैक्ट यही फिगर आपको दिखेगी, प्राइस, बाइंग प्राइस मैंने यहाँ पे थोड़ी सी अलग रखी है, लेकिन क्लोजिंग प्राइस आपको सेम ही देखने के लिए मिलेगी। 2 मार्च, 3 मार्च, 4 मार्च या जो भी 8 मार्च तक मैंने क्लोजिंग प्राइस ली है, ये आपको सेम ही देखने के लिए मिलेगी। अब यहाँ पे क्या है कि लॉट 300 का है और इस हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें पता चलेगा यहाँ पे कि हमें तीन हज़ार रुपये का यहाँ पे लॉस हुआ है। किस तरीके से लॉस हुआ है, 10 पॉइंट से यहाँ पे मार्केट गिरा, 10 इंटू तीन सौ हम करेंगे तो तीन हज़ार रुपये का हमें यहाँ पे लॉस हुआ है। अब ये जो लॉस हुआ है ये आपके ट्रेडिंग अकाउंट से तीन हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे। तो जैसे हमने कहा था कि 18 अभी करंट सिचुएशन पे हम एक्सपोजर इनिशियल मार्जिन भरते हैं 98,143 का, तो 1700 अगर आप कैलकुलेट करोगे, 1710 के टाइम पे अगर वो कैलकुलेशन करोगे तो 96,641 रुपीस हमें पे करने पड़ रहे थे इनिशियल मार्जिन। तो इसमें से ये तीन हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे। तो आपके अकाउंट में सिर्फ उतने पैसे हैं तो आपको ब्रोकर कॉल करेगा और बोलेगा कि भाई तीन हज़ार रुपये शॉर्ट पड़ रहे हैं, आप शॉर्टफॉल आ रहा है तीन हज़ार रुपये का, तो आप या तो पैसे इसमें डाल दीजिएगा, एक्स्ट्रा पैसे थोड़े से ऐड कर दीजिएगा, या फिर आपका सौदा तीन हज़ार माइनस में काट लीजिएगा। तो अगर इससे ज़्यादा आपके पास पैसे हैं, मान ले मान लीजिए आपके पास एक लाख बीस हज़ार रुपये पड़े हैं, फिर तो बीस हज़ार में से तीन हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे, तो आपको वहां पे कोई भी शॉर्टफॉल के लिए कॉल नहीं आएगा और उसमें से आपके पैसे कट होते जाएंगे। जब तक आपके ट्रेडिंग अकाउंट में उससे ज़्यादा पैसे हैं तब तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपके ट्रेडिंग अकाउंट के पैसे कम हो जाते हैं तो आपको मार्केट ब्रोकर कॉल करेगा और बोलेगा कि भैया या तो सौदा काट लो या तो आप क्या करो, एक्स्ट्रा पैसे ऐड करो ताकि आप आगे कैरी फॉरवर्ड कर सको। तो ये आपको बात समझनी चाहिए। अब ये पहला दिन निकल गया, तीन हजार रुपए का लॉस हो गया। अभी वो उसी दिन कैलकुलेट हो जाएगा। आपको आज का तो दो तारीख को तीन हजार का लॉस हुआ है तो दो तारीख को आपको तीन हजार का माइनस यहाँ पे दिखाई देगा। अब आपने फिर भी कैरी फॉरवर्ड किया, मान लीजिएगा यहाँ पे आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं तो आपने क्या किया, ट्रेड कैरी फॉरवर्ड कर दिया। आप बहुत बड़े ट्रेडर हैं, आपके पास अकाउंट में पैसे हैं वहां पे, तो आपने क्या किया, ट्रेड इनिशिएट कर दिया, कैरी फॉरवर्ड कर दिया, दूसरे दिन के लिए आप ट्रेड लेके गए। अब दूसरे दिन जो प्राइस होगी, जो रेफरेंस प्राइस होगी MTM के लिए, वो कौन सी होगी, प्रीवियस डे की क्लोजिंग प्राइस होगी। प्रीवियस डे की क्लोजिंग प्राइस क्या थी, सत्रह सौ रुपए की थी। अब सत्रह सौ रुपए क्लोजिंग प्राइस थी, वही प्राइस उसने तीन तारीख को ले ली प्रॉफिट के लिए। मतलब जो भी रेफरेंस होगा वो सत्रह सौ रुपए से होगा, क्योंकि उस वहां तक आपकी सेटलमेंट हो गई थी, तीन हजार रुपए माइनस यहाँ पे हो गए थे उसी प्राइस के ऊपर। इसकी वजह से दूसरे दिन क्या हो गया, सत्रह सौ से ही आपका सौदा फिर से आगे चालू हो गया। अब दूसरे दिन क्या हुआ, आपको यहाँ पे उन्नीस रुपए का प्रॉफिट हो गया। अब उन्नीस रुपए का प्रॉफिट हो गया तो आप क्या करेंगे, तीन सौ का लॉट है तो आपको टोटल प्रॉफिट यहाँ पे हो गया पांच हजार सात सौ रुपए का।
देखिए पहले दिन क्या हुआ, तीन हजार का लॉस हो गया, आपने कैरी फॉरवर्ड किया, दूसरे दिन आपको उन्नीस रुपए का प्रॉफिट हो गया। अब ये क्लोजिंग प्राइस आप देखोगे तो सेम रहेगी, तो यहाँ पे कोई फेक वैल्यू नहीं है, ये एग्जैक्ट वैल्यू मैंने यहाँ पे ऐड किया है। तो आपको क्या हुआ, तीन, तीन तारीख को पाँच हजार सात सौ रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो आपके ये पाँच हजार सात सौ का प्रॉफिट जो है, डेली प्रॉफिट, वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट में ऐड हो जाएगा। मतलब अगर इसमें से तीन हजार रुपये माइनस हो गए हैं तो आपके यहाँ पे पाँच हजार सात सौ रुपये ऐड हो जाएंगे उसी दिन। डेली का प्रॉफिट आपके ट्रेडिंग अकाउंट में ऐड हो जाएगा। तो ये तो डेली का प्रॉफिट ऐड हो गया आपका। अब चौथे तारीख को क्या हो गया, चार तारीख को जो रेफरेंस प्राइस थी वो ले ली इसने सत्रह सौ उन्नीस रुपए, क्योंकि सत्रह सौ उन्नीस को आपकी डेली सेटलमेंट हो गई थी, उसके बाद जो प्राइस होगी उससे दूसरा दिन शुरू हो जाएगा। तो चार तारीख को आपने सत्रह सौ उन्नीस रुपए से शुरुआत की, उस दिन क्लोजिंग क्या आई, सत्रह सौ चौबीस रुपए की क्लोजिंग आई, यानी कि पांच रुपए का प्रॉफिट हुआ। और कैलकुलेट करके देखोगे तो पंद्रह सौ रुपए का आपको उस दिन का प्रॉफिट यहाँ पे मिल गया। अब क्या हो गया, चार तारीख को भी पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो गया, वो भी आपके अकाउंट में ऐड हो गया। सात तारीख को यहाँ पे डे शुरू हुआ, क्योंकि पाँच छः सैटरडे संडे यहाँ पे छुट्टी थी। तो सात तारीख को इसने रेफरेंस प्राइस कौन सी ली, जो चार तारीख को क्लोजिंग प्राइस थी वो यहाँ पे सत्रह सौ चौबीस रुपए रेफरेंस प्राइस, वहां से आपका आगे ट्रेड शुरू हो गया। उस दिन आपको क्या हुआ, पंद्रह रुपए का प्रॉफिट हो गया, सत्रह सौ उनचालीस पे क्लोज हो गया ट्रेड। तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ, चार हजार पांच सौ रुपए का। तो ये आपके सात तारीख को प्रॉफिट आपके ट्रेडिंग अकाउंट में जमा हो जाएगा। तो अब तक क्या हुआ था, पहली तारीख को तीन हजार का लॉस हुआ, दूसरी तारीख को पांच हजार सात सौ का प्रॉफिट, तीसरी तारीख को पंद्रह सौ का प्रॉफिट, और चौथी, चौथे दिन को, चौथी तारीख को नहीं, सात तारीख को चौथे दिन आपका ट्रेड चालू है तो चार हजार पांच सौ का प्रॉफिट हो गया। अब आठ तारीख आ गई, आठ तारीख को क्या हो गया, रेफरेंस प्राइस, प्राइस फिर से इसने सत्रह सौ उनचालीस का लिया और उसके आगे सत्रह सौ अस्सी, उसी दिन कुछ न्यूज आ गई होगी या फिर स्टॉक भाग गया उसी दिन, तो सत्रह सौ अस्सी पे आपने क्या किया, ट्रेड आपका क्लोज कर दिया, आपने यहाँ पे सेल कर दिया, आठ तारीख को सेल कर दिया। तो आठ तारीख को आपको कितना प्रॉफिट हुआ, तो लगभग यहाँ पे आप देखोगे तो उनचालीस पॉइंट का प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पे आपको बारह हजार तीन सौ रुपए का, इकतालीस पॉइंट का प्रॉफिट हो गया, उनचालीस नहीं इकतालीस पॉइंट का प्रॉफिट हो गया। तो आपको यहाँ पे बारह हजार तीन सौ का प्रॉफिट हो गया। अब आपने पूरा ट्रेड जो है वो क्लोज कर दिया, लेकिन आपने पहले ही ये प्रॉफिट कमा लिया है, वो डेली बेसिस पे आपके अकाउंट पे जमा हो गया है। तो आठ तारीख को क्या होगा, आपको बारह हजार तीन सौ आपके अकाउंट में जमा हो जाएंगे। तो टोटल अगर आप करोगे इसका तो आपको पता चलेगा, अगर आप ये सारे कैलकुलेशन करते हो बारह तीन सौ प्लस चार पाँच सौ प्लस पाँच सात सौ प्लस पंद्रह सौ, तो आपको अमाउंट आती है चौबीस हज़ार की। लेकिन आपने कमाए हैं इक्कीस हज़ार, क्यों? क्योंकि ये तीन हज़ार रुपये आपके माइनस चौबीस हज़ार में से हो जाएंगे और आपको टोटल प्रॉफिट जो है वो इक्कीस हज़ार का यहाँ पे दिखाई देगा। तो जो हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि दो तारीख को हमने ट्रेड लिया, आठ तारीख को क्लोज कर दिया, हमें इक्कीस हज़ार का प्रॉफिट हो गया, उसका जो डे वाइज कैलकुलेशन था MTM के हिसाब से वो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये डेली MTM के हिसाब से होता है। अगर आपको यहीं पे कहीं लॉस हो जाए तो वो आपके अकाउंट से कट होने लगता है। तो इस तरीके से अगर आपको पता है कि MTM kya hota hai और किस तरीके से MTM का कैलकुलेशन होता है तो आपको ट्रेड लेने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। ये तो हमने थोड़ा सा पॉजिटिव Example लिया था। अगर यहाँ पे आप निगेटिव Example लेते हो और आपको लॉसेस होने लगते हैं तो उतनी अमाउंट आपके ट्रेडिंग अकाउंट से कट होने लगती है। अगर आपके पास उतनी अमाउंट नहीं है तो या तो ब्रोकर आपको फोन करेगा और बोलेगा कि सौदा कट कर दो, या फिर आप पैसे ऐड करो अगर आप और भी ज्यादा सौदा यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो। तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि किस तरीके से MTM वर्कआउट होता है। या तो आपको पेनल्टी लग सकती है अगर आपके पास पैसे नहीं है, और ये पेनल्टी 0.5% से लेके 1% तक हो सकती है। अब ये किसके ऊपर होगी, जितना आपको डेली लॉस हुआ है उसके ऊपर आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। मान लीजिएगा यहाँ, यहाँ आपको 3000 का लॉस हुआ है तो 3000 पे आपको 0.5% की पेनल्टी देनी पड़ेगी उसके एडिशन में। तो ये आपको ध्यान में रखना है, जो पेनल्टी होती है वो 0.5 से लेके 1% तक हो सकती है। जो भी आपका ट्रेड मार्जिन होगा या फिर जो भी कैपिटल होगा उसके ऊपर ये सारी चीज़ें डिसाइड होती है, लेकिन मिनिमम 0.5% और मैक्सिमम 1% की पेनल्टी आपको यहाँ पे पे करनी होती है। तो इस तरीके से आपको MTM के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए और उसके बाद ही फ्यूचर में ट्रेड करना चाहिए। सो, ये था पूरा MTM के ऊपर वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। उसके साथ साथ मैंने ज्वाइन बटन दिया है, अगर अभी तक आपने हमें ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन बटन लेने से या फिर ज्वाइन करने से आपको प्रीमियम कंटेंट के लिए रास्ता खुल जाता है आपका। प्रीमियम कंटेंट हम आपको देंगे, जो भी आपको चाहिए मार्केट के हिसाब से, जो भी स्ट्रैटेजी होगी या फिर कोई और चीज़ आपको प्रीमियम कंटेंट में चाहिए तो वो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। सो ज्वाइन करें और हमें सपोर्ट करें। बाकी हैव अ गुड डे, नमस्कार।